सो Hello friends, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि आज बारहवीं का मैथ का एग्ज़ाम हो गया है। तो आज की इस वीडियो सीरीज में हम लोग मैथ में जितने भी सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का सोल्यूशन आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारा सेट डी है, आपका कोई भी सेट हो सकता है और सेट वाइज pdf के रूप में आंसर की डाउनलोड करने के लिए वीडियो के बॉक्स में दिए गए लिंक को क्लिक करके वहाँ पर प्रत्येक सेट का pdf के रूप में आंसर की मौजूद है, वहाँ से आप जाके pdf डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए। पहला क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन ए होगा, जीरो होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर दो का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, पाई बाई थ्री। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन तीन में बोला गया था, मैट्रिक्स से क्वेश्चन लिया गया था, ए प्लस ए अवश्य क्या होगा, तो ये सममित मैट्रिक्स हो जाएगा, यानी क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। उसके बाद में क्वेश्चन चार में बोला गया था कि ए स्क्वायर बराबर बी, तो लेमडा का मान क्या होगा, इसका आंसर अभी कंफ्यूजन है, आप सभी को मालूम होगा तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिख सकते हैं। क्वेश्चन पाँच में भी बोला गया था कि ए बराबर इतना तो क्या होगा, तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, ए पावर माइनस वन का अस्तित्व है। अगला सवाल क्वेश्चन छः में बोला गया था कि किसी तल पर लंब इकाई सदिश की संख्या कितनी होती है, तो क्वेश्चन का सही जवाब तीन होगा। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन सात का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ का बिल्कुल सही जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन बी होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नौ में भी वेक्टर से लिया गया है, क्वेश्चन नौ का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन दस को देख लीजिए, क्वेश्चन दस का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे ए बराबर बी है तो अल्फा का मान आपसे पूछा गया था क्वेश्चन ग्यारह में, इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा चार। उसके बाद में टेन इनवर्स वन बराबर क्या होगा, तो यहाँ पे पाई बटा फोर हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में यहाँ पे त्रिकोणमिति से क्वेश्चन लिया गया था, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा जीरो। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन चौदह को देख लीजिए, क्वेश्चन चौदह का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी होगा एक। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन पंद्रह का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन सोलह को देख लीजिए, क्वेश्चन सोलह भी त्रिकोणमिति से लिया गया था और क्वेश्चन का सही जवाब माइनस पाई बाई टू होगा। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन सत्रह का बिल्कुल सही जवाब क्या होगा, तो वो टू ए होगा, यानी ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह में बोला गया था, ये भी वेक्टर से लिया गया था, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे लेमडा बोला गया था कि इतना एक सदिश है तो लेमडा का मान क्या होगा, तो ये एक बट्टा दो होगा। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन बीस को देख लीजिए, क्वेश्चन बीस का सही जवाब ऑप्शन बी होगा, root under x square plus y square plus z square. उसके बाद में क्वेश्चन इक्कीस को देख लीजिए, क्वेश्चन इक्कीस का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी होगा, ई माइनस वन होगा। उसके बाद में यहाँ पे इंटीग्रेशन से लिया गया था क्वेश्चन, बहुत सारे इंटीग्रेशन से इस बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्वेश्चन बाईस का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी होगा जीरो।
उसके बाद में ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तेईस को देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर तेईस का सही जवाब एक बट्टा दो रूट अंडर एक्स होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस का यहाँ पे सही जवाब पाई बट्टा दो होगा, यानी ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में बोला गया है sine inverse into minus x बराबर क्या होता है, तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल क्वेश्चन छब्बीस में है कि कॉट इनवर्स एक बट्टा एक्स बराबर इतना, तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब टाइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा जीरो। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को देख लीजिए, इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस का यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। उसी प्रकार से अगला सवाल क्वेश्चन तीस में दिया गया था, इस प्रकार से इंटीग्रेशन से लिया गया था सवाल, क्वेश्चन का सही जवाब शून्य हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन इकतीस का सही जवाब भी जीरो होगा, यानी शून्य। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में, क्वेश्चन नंबर बत्तीस में भी वेक्टर दिया गया है, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा एक। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन तैंतीस को देख लीजिए, ये भी इंटीग्रेशन से लिया गया था, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में क्वेश्चन चौंतीस में बोला गया है, क्वेश्चन चौंतीस में जो क्वेश्चन दिया गया है इसका सही जवाब ऑप्शन बी होगा एक। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन पैंतीस में है, एक सरल रेखा एक्स वाई और जेड, एक्स धन से दिशा एक्स क्रमशः अल्फा बीटा तो अल्फा बीटा गामा है तो गामा बनाती है, तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। Cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma बराबर एक होगा। क्वेश्चन छत्तीस में बोला गया है इसके बीच का कोण कितना होगा, तो पाई बटा दो होगा। उसके बाद में क्वेश्चन में सैंतीस में दिया गया है कि ए बी सी तीन स्वतंत्र घटनाएं हैं, तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, P into A plus B into C बराबर पी इंटू ए होगा, पी इंटू बी होगा, पी इंटू सी होगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन अड़तीस को देख लीजिए, क्वेश्चन अड़तीस का जो बिल्कुल सही जवाब होगा ना ऑप्शन बी होगा एक। उसी प्रकार से क्वेश्चन उनचालीस का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी होगा। यहाँ पे अधिकतम मान पूछा गया था जहाँ पे ये विरोध इतना को कर रही है, तो इसमें क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा सोलह। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन इकतालीस का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी होगा two x x square into x square. उसके बाद में क्वेश्चन बयालीस का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का सही जवाब ऑप्शन सी होगा तीन बट्टा root under one minus x square. Question number चौवालीस का यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी होगा। इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का सही जवाब ऑप्शन बी होगा दो बट्टा वन प्लस एक्स स्क्वायर। यहाँ पे क्वेश्चन छियालीस का जो बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन सी होगा यानी जीरो। उसी प्रकार से क्वेश्चन में सैंतालीस का सही जवाब जीरो होगा और यहाँ पे क्वेश्चन अड़तालीस का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में क्वेश्चन उनचास को देख लीजिए, अवकल समीकरण यहाँ पे एक्स का कोटि पूछा गया था, तो इसमें क्वेश्चन का सही जवाब सी होगा यानी दो होगा। पचास में दिया गया है, इंटीग्रेशन से लिया गया था, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा, एक्स क्यूब बटा तीन माइनस एक्स प्लस के होगा।
अंतःखंड के रूप में तल का मानक समीकरण क्या होता है, तो वो ऑप्शन यहाँ पे ए नहीं बल्कि ऑप्शन बी होगा। इसके बाद में मूल बिंदु से इतना इतना की दूरी क्या होगी, मूल बिंदु से दूरी पूछा गया था, तो क्वेश्चन बावन का सही जवाब पाँच रूट अंडर दो होगा। उसके बाद में है क्वेश्चन तिरपन में इतना इतना के बीच की दूरी ज्ञात करना था, दूरी ज्ञात कीजिएगा, क्वेश्चन का सही जवाब तेरह आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे दो घटनाएं हैं, प्रायिकता से क्वेश्चन लिया गया था, तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी यानी एक होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पचपन को देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर पचपन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा two cos two x. Question छप्पन का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी होगा के सेक स्क्वायर के एक्स। ये भी अगला सवाल इंटीग्रेशन से क्वेश्चन सत्तावन, इसका सही जवाब एक्स स्क्वायर बटा दो प्लस टू एक्स प्लस के होगा। अगला सवाल क्वेश्चन अंठावन में बोला गया है, यहाँ पे भी इंटीग्रेशन से है, क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी यानी दो होगा। अगला सवाल उनसठ का सही जवाब ऑप्शन ए होगा एक। आप जल्दी जल्दी से इसका मिला सकते हैं, इसका pdf डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से आंसर की मिला सकते हैं। और जितने भी आंसर बनाए गए हैं ये सौ परसेंट सही आंसर है, इसलिए आपको बिल्कुल इसी पे विश्वास करना होगा। यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा और क्वेश्चन नंबर इकसठ का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, minus cot x minus x plus k होगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ का सही जवाब ऑप्शन सी होगा नौ बटा दो। क्वेश्चन नंबर पैंसठ का चौदह बटा तीन होगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ का सही जवाब ऑप्शन बी होगा यानी एक। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर सड़सठ का सही जवाब ऑप्शन ए होगा लॉग टू। क्वेश्चन नंबर अड़सठ का सही जवाब ऑप्शन जीरो हो जाएगा। इस बार के बहुत सारे क्वेश्चन में ज़्यादातर आंसर जो हुए हैं वो शून्य हो गए हैं यानी जीरो हुए हैं। अगला सवाल भी इंटीग्रेशन से है, क्वेश्चन का सही जवाब इसका क्या होगा तो दो हो जाएगा। उसके बाद में pi by two integration zero इसका यहाँ पे टू थीटा बराबर क्या होगा तो यहाँ पे पाई बाई फोर हो जाएगा। उसके बाद में कॉस इनवर्स यहाँ पे क्वेश्चन दे दिया गया है, क्वेश्चनों का सही जवाब टू टेन इनवर्स एक सौ का यानी ऑप्शन सी होगा। उसी प्रकार से क्वेश्चन बहत्तर को देख लीजिए, इस क्वेश्चन का सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन सी होगा, sine inverse into three x minus चार एक्स क्यू होगा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, पाई बाई सिक्स होगा। क्वेश्चन बोला गया था कि tan inverse into minus one बटा रूट अंडर तीन बराबर क्या होता है, तो होता है माइनस पाई बाई सिक्स होता है। अगला सवाल है sine into sec inverse x plus cosec inverse x बराबर क्या होगा, तो ये फार्मूला है एक होता है। उसके बाद में है टू टेन इनवर्स एक बटा तीन प्लस टेन इनवर्स एक बटा सात बराबर क्या होगा, तो ये पाई बाई फोर होता है। उसके बाद में यहाँ पे सारणी का मान ज्ञात करना था, मान ज्ञात कर लीजिएगा, इसका सही जवाब जीरो होगा। उसके बाद में अगला सवाल सतहत्तर में बोला गया है सारणी का मान क्या होगा, यहाँ पे सारणी का मान जीरो हो जाएगा, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसी प्रकार से इसमें भी आपको सारणी का मान ज्ञात करना था, इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा बीस।
उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उनासी का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी होगा, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे मैट्रिक्स आप सभी को बताना था कि ये मैट्रिक्स क्या होगा, तो ये सममित अवयवी होगा, सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगा। उसके बाद में अगला सवाल है क्वेश्चन इक्यासी में कि अवकलन समीकरण इतना का हल क्या होगा। समीकरण को हल कर लीजिए, क्वेश्चन का सही जवाब एक्स वाई बराबर के आता है। यहाँ पे अवकल समीकरण इतना का हल क्या होगा, हल कीजिएगा तो वाई बटा एक्स बराबर के होगा। तो इसी प्रकार से बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं। हम तो यही कहेंगे कि भाई साहब आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को क्लिक करके pdf डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप आसानी तरीके से इसका आंसर की मिला सकते हैं। आगे आने वाली पार्ट में हम आप सभी को बताएंगे आगे जितने भी एग्जाम बच गए हैं सभी का 100% सही आंसर की देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय से मिल सके।